नमस्कार, नेशनल अचीवमेंट सर्वे 2021 यानी कि एन एस फॉर्म कक्षा तीन, पाँच, आठ और दस के सभी विषय अध्यापकों को ये भरना है। इससे संबंधित अगर आपके पास ऑर्डर और ब्लैंक फॉर्म नहीं है तो Telegram ID expert study guru से आप ले लीजिए। तो बात करते हैं कक्षा आठ गणित का फॉर्म। ऊपर आप डिटेल है वो भर लीजिए और नीचे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है नंबर एक सीखने का प्रतिफल, learning outcomes, जिसकी पुस्तक आपको विभाग द्वारा पीओ महोदय तक उपलब्ध करवा दी गई है, आप वहां से ले लीजिए। दो नंबर पाठ्य पुस्तक का संदर्भ, जो सीखने के प्रतिफल हैं वो हमें किससे प्राप्त होते हैं, किस चैप्टर से प्राप्त होते हैं, वो दो नंबर में लगाते हैं। और चेकलिस्ट, संकेतक, संरेखण, यह कक्षा आठ और दस को नहीं भरना है। तो सबसे पहले भरते हैं कि कैसे ये फॉर्म हमें भरना है, आप खुद भी इसको अच्छे से भर सकते हैं। पहला सीखने का प्रतिफल जो टेलीग्राम आईडी से ले लीजिए मेरे, वहाँ पे पीडीएफ मैंने उपलब्ध करवा दी है। विभिन्न व्यंजकों का गुणा करते हैं, ये सीखने का प्रतिफल हमें प्राप्त होता है पाठ्य पुस्तक गणित की जो पुस्तक है उसके चैप्टर नौ से एक सौ पैंतालीस से एक सौ छप्पन तक, क्योंकि चैप्टर नौ जो है वो व्यंजकों से संबंधित है, तो बच्चे इससे जो सीखने का प्रतिफल है उसमें व्यंजकों का गुणा करना सीखते हैं। ये हमें सीखने का प्रतिफल उससे प्राप्त होता है। अगर व्यंजकों से संबंधित अन्य कोई चैप्टर आपकी किताब में है कक्षा आठ गणित में, तो आप उस चैप्टर को भी यहाँ नंबर एक की लाइन जो है सीखने का प्रतिफल है वो यहाँ ऐड कर देंगे। इस प्रकार आपको ये कंप्लीट फॉर्म भरना है। यहाँ पाँच दे रखे हैं सीखने के प्रतिफल और आगे पाठ्यपुस्तक का वर्णन, अन्य सीखने के प्रतिफल हैं वो भी यहाँ दे सकते हैं। यहाँ ये फॉर्म आपका कंप्लीट हो जाता है। नए अन्य विषयों के प्राप्त करने के लिए एन एस फॉर्म कैसे भरना है, चैनल से जुड़े रहें, टेलीग्राम से जुड़े रहें, वीडियो को सभी ग्रुप में शेयर जरूर करें। मिलते हैं नई महत्वपूर्ण न्यूज़ के साथ। धन्यवाद।